को एक एक कर अपने पापों की सजा मिल रही है। चीन के जाल में फंसकर पाकिस्तान, नेपाल, श्रीलंका और बांग्लादेश का जो हाल हुआ था, उसी बर्बादी की तरफ अब Maldive भी बिजली की रफ्तार से बढ़ रहा है।
फ्राइडे को प्रेसिडेंट मुइजू, जो मोहम्मद मुइजू उनके प्रेसिडेंट हैं, उन, उनका एक स्पीच थी और ये स्पीच हुई Maldive सेंटर ऑफ एजुकेशन के अंदर, जहां पर ये जो official Independence Day fifty ninth Independence Day function को ये एड्रेस कर रहे थे, जहां पर उन्होंने एक बड़ा इंटरेस्टिंग सा स्टेटमेंट दिया। एंड ये स्टेटमेंट को अगर आप थोड़ा ध्यान से पढ़ें तो आपको लगेगा पता नहीं क्या हो गया यार, इसका तो पूरा मूड ही चेंज हो गया।
अपने Independence day के सेलिब्रेशंस की स्पीच में इंडिया को thanks बोला है और ये भी कहा है कि हम जल्द ही इंडिया के साथ एक फ्री ट्रेड डील को एक्सपेक्ट कर रहे हैं।
Maldives जो है उनको सजा दी है उन्होंने, उनका बजट कम कर दिया, और वो इसलिए कि जैसे ही जो मौजूदा प्रेसिडेंट मौजू है वहाँ पे Maldives के अंदर, जैसे ही उन्होंने ऑफिस संभाला ही वेंट टू बीजिंग चले गए। नॉर्मली ये होता था कि जब भी Maldives का जो प्रेसिडेंट हलफ उठाता था तो वो सीधा दिल्ली आता था।
Bharat के साथ हाल ही के दिनों में जारी तनाव की कीमत Maldive को एक बड़े झटके के तौर पर चुकानी पड़ी है। Maldive को इसकी कीमत बजटीय विकास सहायता आवंटन में कटौती के रूप में चुकानी पड़ी है।
अब आपने जिस तरह ये बात की कि इंडिया तमाम, अब नेपाल को अगर उन्होंने पैसे दिए हैं, श्रीलंका को दे रहे हैं या सेशल्स को दे रहे हैं या बाकी ममालिक को दे रहे हैं, इन तमाम मुल्कों को इंडिया ने बहुत ज़्यादा पैसा दिया है। ऑब्वियसली ये पैसा जो है वो सोशल डेवलपमेंट के लिए जाएगा।
बड़ा ही आपके लिए ग्रैटिट्यूड है क्योंकि आपने हमारे को डेट क्राइसिस से बचाया। और चाइना के बारे में थोड़ी सी बात करी, बट ज्यादातर उन्होंने Bharat के बारे में बात करी।
जहाँ इंडियंस की इन्वेस्टमेंट ज़्यादा है ना, ये आप सिंपली याद रखें कि इस ये कोई मोहब्बत में कोई इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहा, कोई फ्री में आपको नहीं कुछ भी दे रहा होता, आपको रिटर्न में। सो चाइनीज
पिछले एक दो महीने से Maldives के थोड़े तेवर बदलते हुए दिख रहे हैं।
नमस्कार दोस्तों, Jai hind. हाल ही में Bharat ने अपना बजट अनाउंस किया था, जिसमें पड़ोसी देशों को तेईस हजार करोड़ रुपए का एड बांटा था, जिसमें Maldive के एड में Bharat ने कटौती की थी और सिर्फ 400 करोड़ रुपए दिए थे, जो कि पिछले साल 800 करोड़ से ज्यादा था। उसके बाद से ही Maldive को समझ आ गया है कि हमने अपने पैरों पर खुद कुल्हाड़ी मार दी। अब धीरे धीरे Maldive के बोल बदलने लगे हैं। राष्ट्रपति मोहम्मद मुइज्जू ने Maldive की अर्थव्यवस्था को मजबूत करने में मदद के लिए Bharat का आभार जताया। उन्होंने Maldive के स्वतंत्रता दिवस के मौके पर देश को संबोधित करते हुए कहा कि Bharat Maldive का कर्ज चुकाने में बहुत ज्यादा मदद किया है। मुइज्जू ने उम्मीद जताई कि Bharat और Maldive मजबूत संबंध बनाएंगे और फ्री ट्रेड एग्रीमेंट जल्द ही साइन करेंगे। Maldive में अमेरिकी डॉलर की कमी को लेकर मुइज्जू ने कहा कि उनकी सरकार Bharat और चीन के साथ करेंसी स्वैप एग्रीमेंट पर बात कर रही है। Bharat ने नेबर फर्स्ट पॉलिसी के तहत Maldive को 400 करोड़ रुपए की सहायता की थी। Maldive ने इसके लिए आभार जताया और उम्मीद जताई कि Bharat कर्ज भुगतान करने में Maldive की मदद करेगा। Bharat आउट कैंपेन के बाद Maldive को बहुत बड़ा झटका लगा था, जिसमें से आज तक Maldive उभर नहीं पाया है।
पिछले एक दो महीने से Maldives के थोड़े तेवर बदलते हुए दिख रहे हैं। एक्चुअली में तेवर बदल रहे हैं कि उसकी डोमेस्टिक कंपल्शंस ऐसी हो रखी हैं कि अब उसको तेवर बदलने पड़े हैं। फ्राइडे को प्रेसिडेंट मुइजू, जो मोहम्मद मुइजू उनके प्रेसिडेंट हैं, उन, उनका एक स्पीच थी और ये स्पीच हुई Maldive सेंटर ऑफ एजुकेशन के अंदर, जहां पर ये जो official Independence Day fifty ninth Independence Day function को ये एड्रेस कर रहे थे, जहां पर उन्होंने एक बड़ा इंटरेस्टिंग सा स्टेटमेंट दिया। एंड ये स्टेटमेंट को अगर आप थोड़ा ध्यान से पढ़ें तो आपको लगेगा पता नहीं क्या हो गया यार, इसका तो पूरा मूड ही चेंज हो गया। इन्होंने कहा कि साहब Bharat को और उस टाइम पे चाइना को भी बोला कि भैया बड़ा ही आपके लिए ग्रैटिट्यूड है क्योंकि आपने हमारे को डेट क्राइसिस से बचाया। और चाइना के बारे में थोड़ी सी बात करी, बट ज्यादातर उन्होंने Bharat के बारे में बात करी। यहाँ पर उन्होंने Bharat को सिंगल आउट करके सेपरेट करके ये बोला कि भैया we are very thankful to India for providing us the debt relief and helping us do various different things to stabilize the economy. तो ये बड़ा एक इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट था। आपको पता ही है मुइजू को चाइना से थोड़े पैसे पूसे मिले थे, लेकिन उसके बाद से चाइना पूरी तरह से ठंडा हो रखा है वहां पर। All China is doing in Maldives की भैया वहां पर आके जब उसके शिप्स विप्स आते हैं तो रिफ्यूल करके निकल जाता है और कुछ करता नहीं है, ठीक है। तो he is not been able to give Chinese projects वहां पर जो हैं, वो एक जो आइलैंड है जिसमें रिजॉर्ट बन रहा है अभी, वो एक्चुअली फिशरमैन का आइलैंड था, उसके अगेंस्ट में काफी प्रोटेस्ट अभी भी पिछले आठ महीने से करीब करीब Maldives के अंदर चल रहे हैं। यहाँ तक कि एक बारी फिशरमैन ने अपने पूरी बोट्स वोट्स ला के माले के आइलैंड को भी घेरने की कोशिश करी थी। आ, तो काफी चीजें हैं जो इस टाइम पे अगर ये सोचें कि अगर आप आ, सोचें कि भाई Maldives के जो प्रेसिडेंट हैं वो उनके लिए स्मूथ सेलिंग है in spite of getting a huge majority in the parliament, ऐसी बात तो अभी तक दिख नहीं रही है। Now interesting चीज ये है कि वो यही बोल रहा है कि हमको फ्री ट्रेड एग्रीमेंट चाहिए Bharat के साथ, जो हमारा चाइना के साथ है, जैसा हमारा चाइना के साथ है, ताकि हम कुछ आगे कर सकें। नाउ इसके पीछे दो तीन कारण हैं। अगर आप उसको देखें, Bharat ने थोड़े से एक्सपोर्ट रिस्ट्रिक्शंस लगा रखे हैं Maldives के ऊपर, तो कई चीजें Maldives नहीं ले पा रहा Bharat से। And this was after the जो इंडिया आउट आफ्टरमाथ जो हुआ था, उसके बाद ये एक गेम चलाया गया था। ये एक्सपोर्ट रिस्ट्रिक्शंस के अंदर Bharat ने बोला था कि जी, जी चार पोर्ट्स हैं आप जहां से ले पाएंगे। Maldives के लिए सबसे पास वाला पोर्ट पड़ता है केरला में, लेकिन Bharat ने बोला नहीं नहीं आप वहां से नहीं लेंगे, आप जाके चेन्नई से ले लो, या आप मुंद्रा पोर्ट से ले लो, या बॉम्बे से ले लो, या फिर आप दिल्ली ड्राई पोर्ट से आप जाके जो भी आपको सामान चाहिए आप ले लो। उससे होता क्या है कि कहीं ना कहीं Maldives के लिए इंपोर्ट कॉस्ट बहुत बढ़ जाती हैं। एंड इन्होंने तो काफी प्रॉमिस किया था कि हम जो डेली सप्लाईज हैं वह टर्की से लेके आएंगे, हम बाकी का सामान मिडिल ईस्ट से लेके आएंगे, हम थोड़ा साउथ ईस्ट एशिया से लेके आएंगे। यहाँ पर दो तीन क्लॉजेज हैं क्योंकि जो फूड आइटम्स के हिसाब से अगर वो मिडिल ईस्ट से खरीदेंगे तो वो भी Bharat की चीजें हैं, तो वो पाकिस्तान की तरह हरकतें दोबारा करेंगे, which, which is fairly welcome. उनका अपना देश है, जो उनको करना है करने दीजिए। देखिए उसके बाद आप देखें आज इनका टूरिज्म मिनिस्टर भी Bharat में आ रहे हैं। They are trying to kind of rebuild the tourism, क्योंकि देखिए जब भी वो मोदी साहब के साथ जो इंसिडेंट हुआ था उसके बाद भारतीयों ने अपने आप ही बोला था यार हमने नहीं जाना, Maldives नहीं जाना because ये कचरा लोग हैं, हम लोग नहीं जाएंगे वहां पर। There was no official ban or anything like that on visiting Maldives, तो वो एक चक्कर है। एंड इनके दो तीन रोड शोज पहले भी हो चुके हैं जहां पर ये ट्रैवल एजेंट्स को बिठाते हैं फाइव स्टार होटल के अंदर, खाना वाना खिलाते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं, but there is not been impact on the ground as far as the numbers going up. Numbers constantly नीचे ही हुए जा रहे हैं, Bharat के लोग जो उस तरफ नहीं जा रहे हैं। तो कहीं ना कहीं <clears throat> message तो चले गया कि देखो यार हम लोग क्वाइटली आपको थोड़ा स्क्रू टाइट कर रहे हैं, या अपना आप, आप स्क्रू टाइट होने दो, नहीं तो we know how to actually increase the temperature and actually make things more difficult for you.
जो रीजन है उसकी शक्ल ही बदल दी है।
हम्म।
अगर आप देखें कि South Asia is getting irrelevant, हम जो सब कॉन्टिनेंट की बात करते हैं अब उसकी कोई बात ही नहीं करता। अब जो ग्लोबल जो लिटरेचर लिखा जा रहा है उसमें ना साउथ एशिया की बात हो रही है ना सब कॉन्टिनेंट की बात हो रही है। जो ग्लोबल लिटरेचर लिखा जा रहा है वो लिटरेचर लिखा जा रहा है इन टर्म्स की जी इंडो पैसिफिक के अंदर या एशिया पैसिफिक या साउथ ईस्ट एशिया, इसके रिलेटेड लिखा जा रहा है। देखिए मिनाहिल, इंपॉर्टेंट चीज ये है कि इंडिया की एक नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी है। आपको पता है जैसे प्राइम मिनिस्टर मोदी ने ऑफिस संभाला तो जितने भी जो नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी के तहत जितने भी ममालिक करीब तरीन थे, जिसमें बांग्लादेश है, सेशल्स है, मालदीव्स है, नेपाल है, भूटान है, श्रीलंका है, एक दो और है, इन सब को बुलाया और उनको कहा कि जी आप हमारी आए और जो प्राइम मिनिस्टर मोदी की जो थर्ड टर्म है उसमें आके ओथ में आए और फिर बायलैटरल मीटिंग्स भी हुई।
हम्म।
India basically doesn't want that the Chinese have an influence उसके बिल्कुल इमीडिएट नेबरहुड में उनका इन्फ्लुएंस नहीं होना चाहिए। उनको पता है पाकिस्तान तो हमारी रेंज से बाहर है, पाकिस्तान तो जाहिर बात है सुनेगा नहीं, और पाकिस्तान के इंटरेस्ट जो है वो चाइना से अलाइंड है।
हम्म।
सो इसीलिए इंडिया ने आपको पता है सार्क को डिसफंक्शनल कर दिया है। अब आपने जिस तरह ये बात की कि इंडिया तमाम अब नेपाल को अगर उन्होंने पैसे दिए हैं, श्रीलंका को दे रहे हैं या सेशल्स को दे रहे हैं या बाकी ममालिक को दे रहे हैं, इन तमाम मुल्कों को इंडिया ने बहुत ज्यादा पैसा दिया है।
हम्म।
ऑब्वियसली ये पैसा जो है वो सोशल डेवलपमेंट के लिए जाएगा वहां पे।
हम्म।
ऑब्वियसली ये पैसा जो है वो वहां पे जाएगा जी कि हम आपकी कम्युनिटीज को डेवलप कर रहे हैं।